Hello guys, welcome back to another video. तो गाइज इस वीडियो में हम लोग एक पाँच रुपए के आसपास ट्रेड करने वाली penny stock के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अगर कंपनी की बिजनेस के बारे में डिस्कस करें तो ये बेसिकली एक गारमेंट मैन्युफैक्चरर है। कंपनी के लास्ट फिफ्टी टू की मैक्सिमम रिटर्न है अप्रॉक्सीमेटली साढ़े चार सौ परसेंट। कंपनी प्रॉफिटेबल है एंड प्रॉफिटेबल होने के साथ साथ दिसंबर की क्वार्टर में भी कंपनी ने प्रॉफिट दिया एंड दिसंबर की क्वार्टर में प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है इस कंपनी में। अगर लास्ट तीन साल की सेल्स ग्रोथ के बारे में डिस्कस करें तो वो अप्रॉक्सीमेटली 44% के आसपास की निकल के आ रही है। इस कंपनी में हम आप जैसे छोटे मोटे रिटेलर की जो होल्डिंग है वो 20% के आसपास निकल के आ रही है। तो गाइज इस वीडियो में हम लोग बेसिकली तीन पॉइंट कवर करेंगे। So the first point is fundamental analysis. यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. Second point is volume analysis. Volume को एनालाइज करके हम लोग फ्यूचर ट्रेंड के बारे में अंदाज़ा लगाने की कोशिश करेंगे। And the third point is technical analysis. यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे डिफरेंट टेक्निकल्स के बारे में, मतलब कहाँ पे आप लोग बाय करके चल सकते हो एंड क्या आप लोगों की टारगेट रहने वाली है फॉर स्विंग ट्रेडिंग पर्पस। तो गाइज बिना टाइम वेस्ट किए पहले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि कंपनी कौन सी है एंड कंपनी फंडामेंटली कैसी है। तो गाइज यहाँ पे आप लोग कंपनी का नेम देख सकते हो, S B C exports limited company क्या करती है वो भी यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड इस कंपनी को हर साल पचहत्तर प्रोजेक्ट्स, न्यू प्रोजेक्ट्स रिसीव होती है, मतलब सेल्स का तो कोई टेंशन ही नहीं है इस कंपनी को। उसके साथ साथ अगर कंपनी के बारे में और भी कोई चीज़ आप लोग को डिटेल में जाननी हो तो कंपनी के वेबसाइट में जाके आप लोग डेफिनेटली चेक कर सकते हो। कंपनी बोथ B S E and N S E में लिस्टेड है। एक सौ चार करोड़ के आसपास की कंपनी की मार्केट कैप है, फिफ्टी सिक्स पॉइंट फोर की पी है, थर्टीन पॉइंट सेवन की आर ओ सी एंड साढ़े आठ परसेंट के आसपास की है कंपनी की return on equity. Last six months की रिटर्न एक सौ सत्ताईस परसेंट है, बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रही है। एंड यहाँ पे अगर लास्ट तीन साल की सेल्स ग्रोथ के बारे में डिस्कस करें वो तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में डिस्कस कर दिया था। और अगर यहाँ पे एक साल की अप्रॉक्सीमेट मैक्सिमम रिटर्न कैलकुलेट किया जाए तो वो four forty seven point three six percent के आसपास की निकल के आ रही है। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है, फेस वैल्यू एक की है एंड प्रमोटर्स की होल्डिंग अप्रॉक्सीमेटली चार परसेंट प्लेज रखा है। प्रोज एंड कॉन्स के बारे में डिस्कस करें तो प्रोज में कोई भी पॉइंट नहीं है, तो कौन से चेक कर लेते हैं। कंपनी बुक वैल्यू से काफ़ी हाई में ट्रेड कर रही है, कंपनी प्रॉफिटेबल है लेकिन डिविडेंड पे नहीं करती है। लास्ट तीन साल की जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो दस परसेंट के आसपास है, जो कि तीन साल के कंपेरिजन में काफ़ी कम है। अगर क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो दिसंबर की दिसंबर की क्वार्टर में कंपनी ने एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सेल्स दिया एंड रिकॉर्ड ब्रेकिंग सेल्स देने के साथ साथ एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग प्रॉफिट भी दिखाई है by three crore five lakh rupees. अगर करंट टीटीएम में डिस्कस करें तो करंट टीटीएम से रिगार्डिंग कोई भी डेटा यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, लेकिन कंपनी ओवरऑल प्रॉफिटेबल रहने वाले, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एंटायर ट्वेंटी ट्वेंटी वन की फाइनेंशियल ईयर में कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ दो करोड़ की प्रॉफिट दिया है, लेकिन करंट टीटीएम में अगर देखा जाए तो दिसंबर की क्वार्टर में अकेले कंपनी ने जो है वो तीन करोड़ के आसपास की प्रॉफिट दिया है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू की फाइनेंशियल ईयर में आप लोग पाँच से छः करोड़ के आसपास की प्रॉफिट एक्सपेक्ट कर सकते हो फ्रॉम दिस कंपनी. अगर बैलेंस शीट के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो कंट्रोल डेट रहने वाली है कंपनी के पास, बारह करोड़ की पॉजिटिव रिजर्व मौजूद है एंड डेट सिर्फ और सिर्फ नौ करोड़ के आसपास की है। और अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस करें तो गाइस यहाँ पे अगेन देख सकते हो अगर तीन साल की कंपैरिजन में देखा जाए तो प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है और अगर लास्ट क्वार्टर की कंपैरिजन में देखा जाए तो अगेन प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है। पब्लिक में देखा जाए तो देख सकते हो तीन चार बड़े रिटेलर की होल्डिंग है, सॉरी तीन चार नहीं, बहुत सारे बड़े रिटेलर की होल्डिंग है। अगर ये सब कुछ कैलकुलेट करते हो तो हम अब जैसे छोटे मोटे रिटेलर की जो होल्डिंग है वो अप्रॉक्सीमेटली 19.61% के आसपास की निकल के आ रही है इस कंपनी में। अभी कंक्लूजन पे आते हैं कि कंपनी एक्चुअली कैसी है for short term trade and long term investment purpose. देखो भाई, शॉर्ट टर्म के लिए भी काफ़ी सही कंपनी है एंड लॉन्ग टर्म के लिए भी काफ़ी सही कंपनी रहने वाली है, क्योंकि कंपनी की जो सेल्स है वो सेल्स ग्रोथ काफ़ी सही है कंपनी की एंड उसके साथ साथ कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ भी काफ़ी सही रहने वाली है। एंड प्रमोटर्स जो है वो भी धीरे धीरे अपने होल्डिंग को इंक्रीज कर रहे हैं अगर तीन साल की कंपैरिजन में देखा जाए तो। तो आप लोग डेफिनेटली इस कंपनी को कंसिडर करके चल सकते हो, काफ़ी सही कंपनी रहने वाली है for short term trade and long term investment purpose. तो गाइज ये तो हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट। अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे सेकंड पॉइंट की तरफ और देखते हैं कि कल कितने क्वांटिटी में ट्रेडिंग हुआ है इस कंपनी में। तो गाइज यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं एनएससी के वेबसाइट पे और अगर कल के बारे में डिस्कस करें तो seventeen lakh seventy seven thousand seven sixty four quantity में ट्रेड लिया गया है, जिसका वैल्यू 88.35 लाख रुपीज़ के आसपास के निकल के आ रही है। पेंडिंग ऑर्डर क्वांटिटी के बारे में डिस्कस करें तो 700 बाइंग ऑर्डर पेंडिंग है 4.9 की प्राइस पॉइंट पे। और अगर एक चीज़ नोटिस करोगे तो कल के दिन जो है वो इस कंपनी में अपर सर्किट हिट हुआ था, अपर प्राइस बैंड हिट हुआ था। डिलीवरी परसेंटेज यहाँ पे अपडेटेड नहीं है तो कुछ कह नहीं सकते कि कितने क्वांटिटी में डिलीवरी ट्रेड लिया गया है एंड कितने में इंट्राडे। और बाकी हम लोग अगर वॉल्यूम के बारे में कुछ भी जानना है तो ये ओवरऑल ट्रेडेड वॉल्यूम से ही आइडिया लगाना पड़ेगा एंड ये देखना होगा कि हम लोग को कि ये जो ओवरऑल वॉल्यूम निकल के आई है क्या ये कंपनी की एवरेज वॉल्यूम है, एवरेज से ज़्यादा है या एवरेज से कम, और वो हम लोग को पता चलेगा एनएससी के डेली चार्ट पे। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए एनएससी के डेली चार्ट की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि वॉल्यूम का क्या सीन है एंड उसके साथ साथ हम लोग स्विंग ट्रेडिंग लेवल्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो गाइज यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं एनएससी के डेली चार्ट पे। अगर कल के बारे में डिस्कस करें तो कल ओपनिंग प्राइस पे ही क्लोजिंग हुई है, जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। एंड अगर कल के वॉल्यूम के बारे में डिस्कस करें तो एवरेज से काफ़ी सही वॉल्यूम निकल के आई है इस कंपनी में, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो। और हाल ही में कंपनी जो है वो स्प्लिट दिया है, यहाँ पे देख सकते हो two by twenty is to one का स्प्लिट दिया है कंपनी ने। इससे पहले कंपनी का जो प्राइस हुआ करता था वो अप्रोक्सीमेटली एक सौ साठ, एक सौ सत्तर रुपये के आसपास हुआ करता था। अभी कंपनी पाँच रुपये के आसपास ट्रेड कर रही है। तो काफ़ी सही कंपनी है, मतलब ये स्प्लिट देने के बाद penny stock हुआ है। असल में ये एक बहुत ही बेहतरीन कंपनी रहने वाली है, जैसे कि आप लोगों ने फंडामेंटल्स में देखा ही। तो देखो भाई, स्विंग ट्रेडिंग के लिए अभी तो मैं आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूंगा, लेकिन जो लोग शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स है, क्योंकि देखो स्विंग ट्रेड होता है सिर्फ और सिर्फ टेक्निकल्स के बेसिस पे, लेकिन यहाँ पे हम लोग एक ट्रिक के बेसिस पे करेंगे, एक स्ट्रेटेजी के बेसिस पे करेंगे, जो कि शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स के लिए है, स्विंग ट्रेडर्स के लिए नहीं है। स्विंग ट्रेडर्स क्या करते हैं, प्राइस एक्शन फॉलो करते हैं, उसके हिसाब से इंटर करते हैं स्टॉक में स्टॉक में। लेकिन यहाँ पे कोई भी प्राइस एक्शन का लेवल्स नहीं है, क्योंकि कंपनी एक कंप्लीट डाउन ट्रेंड में है। बाकी शॉर्ट टर्म, अगर आप लोग शॉर्ट टर्म ट्रेड लेना चाहते हो फॉर थ्री टू फोर मंथ्स या तो फिर फाइव टू सिक्स मंथ्स, तो आप लोग ध्यान से सुनना इस पॉइंट को। देखो कंपनी नीचे आ रही है, सब कुछ ठीक है, लेकिन अगर कल के बारे में डिस्कस करें तो कल प्रीवियस क्लोजिंग प्राइस पॉइंट पे ही क्लोजिंग करिए, लेकिन ओपनिंग से नीचे क्लोजिंग करिए। इस दिन जहाँ पे मतलब वेडनेसडे के दिन जहाँ पे क्लोजिंग हुआ था, कल भी वहीं पे क्लोजिंग हुआ है, लेकिन कल की अगर ओपनिंग के बारे में डिस्कस करें तो कल गैप अप ओपन होने के बाद फिर से प्रीवियस क्लोजिंग पे क्लोजिंग हुई है कल, इसीलिए यहाँ पे रेड कैंडल दिख रहा है। लेकिन अगर यहाँ पे देखोगे तो कल बाइंग हुई है कंपनी में। ओवरऑल अगर वॉल्यूम देखा जाए तो बाइंग की तरफ ही है, कल बाइंग हुई है कंपनी में और ज़बरदस्त बाइंग हुई है। हाँ, ये बात अलग है कि आ, कितने क्वान्टिटी में ट्रेड डिलीवरी पर से कितने क्वान्टिटी में डिलीवरी ट्रेड लिया गया है वो मुझे पता नहीं है, लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए तो कल बाइंग हुई है और ज़बरदस्त बाइंग हुई है और पिछले दो दिनों से बाइंग हो रही है। तो अगर मार्केट जो है, अगर मार्केट की बात छोड़ो, अगर SBC exports जो है यहाँ से बाउंस बैक देती है तो काफ़ी बड़े टारगेट यहाँ से आप लोग को दिखा सकती है। तो देखो अभी तो डायरेक्टली मंडे मार्केट खुलेगा। मंडे मार्केट खोलने के साथ साथ अगर यहाँ से एक बाइंग प्रेशर आती है, मतलब टीबीक्यू देखना है, टोटल नंबर ऑफ बायर्स अगर ज़्यादा रही इस कंपनी में तो आप लोग इन्वेस्ट करके चल सकते हो फॉर फाइव टू सिक्स मंथ्स या तो फिर three to four months at least, ठीक है। और कितना कितना अमाउंट लगाना है वो भी सुन लो। देखो गाइस, रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करके आप लोगों को एंटर करना है। ऐसा नहीं है कि दस हज़ार बीस हज़ार रुपया लगा दिया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप लोगों की जो कैपिटल है, इंटर कैपिटल अगर आप लोग के दस हज़ार से नीचे, अगर आप लोग के पोर्टफोलियो की वर्थ दस हज़ार से नीचे है तो मैक्सिमम मैं आप लोग को ढाई सौ से पाँच सौ रुपया लगाने के लिए बोलूँगा, ठीक है। इससे भी कम लगा सकते हो क्योंकि पाँच रुपये के आसपास ट्रेड करिए। अगर आप लोग सौ रुपये भी लगा तो लगाते हो तो बीस क्वान्टिटी आ जाएगा आप लोगों के पास। तो मैक्सिमम अगर दस हज़ार से नीचे है तो ढाई सौ से पाँच सौ रुपया, और अगर दस हज़ार से ऊपर है या तो फिर एक लाख या तो फिर दस लाख के आसपास है तो मैं आप लोग को हज़ार से दो हज़ार रुपया लगाने के लिए बोलूँगा। चाहे अगर आप लोग के पास एक करोड़ रुपया भी क्यों ना हो, इस कंपनी में दो हज़ार से ज़्यादा मत लगाना। अगर आप लोग शॉर्ट टर्म में ट्रेड ले रहे हो तो, अगर लॉन्ग टर्म में ट्रेड ले रहे हो तो रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करके जा सकते हो, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म में शॉर्ट टर्म में जा रहे हो और अगर आप लोगों के जो पोर्टफोलियो की वर्थ है वो वन करोड़ से ज़्यादा है तो भी दो हज़ार से दो हज़ार से ज़्यादा रुपया मत लगाना इस कंपनी में। और स्टॉप लॉस रहेगा फिफ्टी परसेंट लॉस। अगर मान लेते कि आप लोगों ने सौ रुपया लगा था, उसका वैल्यू गिर के पचास रुपया हो गया, तो आप लोग एग्जिट करके निकल जाओगे। ये हो गया हमारा शॉर्ट टर्म ट्रेड या तो फिर स्विंग ट्रेड भी बोल सकते हो, लेकिन मैं इसको स्विंग ट्रेड नहीं बोलूँगा क्योंकि यहाँ पे एक स्ट्रेटेजी फॉलो किया जा रहा है, एक चांस लिया जा रहा है, कोई भी प्राइस एक्शन को फॉलो करके यहाँ पे कुछ भी नहीं किया जा रहा है, इसलिए मैं शॉर्ट टर्म ट्रेड ही बोलूँगा इसको। तो guys that's it for this video, अगले वीडियो में मिलते हैं गाइज, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और गाइज अगर आप लोगों के मन में कोई भी डाउट या क्वेरी रहती है स्टॉक मार्केट या किसी भी स्टॉक से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो, या तो फिर मेरे Instagram का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाकर वहाँ पर ही मुझे डीएम कर सकते हो for an one on one conversation. Thanks again for watching guys, bye guys and definitely guys stay safe.